हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है SOL Solutions। मैं चंदन कुमार हाजिर हूँ आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज की इस नई वीडियो में हम बात करेंगे उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो एम ई डी के स्टूडेंट्स हैं, उन सभी के पास में MPS का कोर्स है और वो मास्टर ऑफ पॉलिटिकल साइंस को पढ़ रहे हैं। एम ई डी टू में भी वह ज़ीरो ज़ीरो टू का सब्जेक्ट है उन सभी के पास में। और वर्ड की बात करूं मैं तो यहाँ पर सतत विकास मुद्दे और चुनौतियाँ, ये सब्जेक्ट उन सभी के पास में। तो आज की इस वीडियो में हम आप सभी के लिए उन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बात करेंगे जो आप सभी के एग्जाम में पूछे जाएंगे, या वे सभी स्टूडेंट्स जो जून 2023 में अपने एग्जाम में अपीयर होने वाले हैं, इस सेशन के स्टूडेंट्स हैं, या फिर वो दिसंबर 2023 में अपीयर होने वाले हैं, तो उन दोनों तरह के स्टूडेंट्स जो है उनके लिए वीडियो सफिशिएंट रहने वाली है और इनमें से ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएंगे। यहाँ पर हमने लगभग 20-22 क्वेश्चन बताए हैं, इसके अलावा आपको कुछ और क्वेश्चन करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इस वीडियो के PDF को डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से इस वीडियो के PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन सबसे पहले ये है कि सततशीलता शब्द से आपका क्या अभिप्राय है, या फिर पेपर में क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है, सततशीलता शब्द को परिभाषित कीजिए, या सततशीलता जो शब्द है इसे परि-, इसकी परिभाषा लिखिए, सतत विकास की उत्पत्ति की चर्चा करते हुए इसका वर्णन करें। ऐसे क्वेश्चन आपके पेपर में भी बन सकता है। बाकी सिंपली में सतत विकास शब्द की उत्पत्ति की चर्चा कीजिए। तो ये वीडियो मैंने आप लोगों के लिए बना रखी है। सततशीलता क्या है? सततशीलता शब्द का सिंपल सा मीनिंग होता है कि एक ऐसी स्थिति जो हमेशा सदैव बनी रहे। तो आज के ज़माने में हम देख रहे हैं कि विकास के कारण जो पर्यावरण पर होने वाली जो, अ, हानि है वो काफ़ी बढ़ गई है। पर्यावरण में काफ़ी ज़्यादा समस्याएं आ चुकी हैं। पर्यावरण के अंदर ग्लोबल वार्मिंग, जैव विविधता, वानिकी, ऐसी बहुत सारी समस्याएं हमें देखने को मिल रही है। ओजोन परत में छिद्र हो रहा है। तो ये जो सततशीलता है यानी सदैव बनी रही स्थिति जो है हमेशा नहीं बन पाएगी। हम देख सकते हैं इसकी वजह से मनुष्य की जो लाइफ है इस पर डायरेक्टली इम्पैक्ट पड़ रहा है। तो सततशीलता है क्या? तो हम अपने जो भी संसाधन है उन सभी शब्दों, उन सभी संसाधनों का प्रयोग कुछ इस प्रकार से करें ताकि आने वाली लोग या जो आने वाली पीढ़ी जो है वो भी उसका इस्तेमाल कर सके। क्यों? क्योंकि हमारे जितने भी संसाधन हैं वो क्या है, लिमिटेड है, और संसाधन लिमिटेड होने की वजह से जो है आज हम उसका अत्यधिक उपयोग कर रहे हैं तो भविष्य में तो उन संसाधनों का ख़त्म होने का खतरा है ही है, लेकिन वर्तमान समय में भी अत्यधिक उपयोग के कारण बहुत सारी हमारे सामने प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। तो ये वाला क्वेश्चन आप सभी के पेपर में आता है और ये हमने एक्सप्लेन कर रखा है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, भूमंडलीकरण की व्याख्या कीजिए। सबसे पहले आपको यहाँ पर ये बताना है कि भूमंडलीकरण होता क्या है। आप सभी को पता है आपके पेपर में भूमंडलीकरण, वैश्वीकरण या ग्लोबलाइजेशन ऐसा कोई भी शब्द आपके पेपर में पूछा जाए तो इसका मतलब सेम ही होता है। और इसके प्रमुख अंगों का उल्लेख कीजिए, यानी जैसे भूमंडलीकरण के चार डायमेंशन होते हैं, एक राजनीतिक, आर्थिक और एक आपका तकनीकी का आयाम। इसके साथ साथ आपको ये बताना है कि भूमंडलीकरण द्वारा प्रत्यक्ष विदेशी निवेश पर कैसा प्रभाव पड़ रहा है। एफडीआई पर अगर हम बात करें फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट एफडीआई, इस पर वैश्वीकरण का क्या प्रभाव पड़ रहा है तो आपको बताना है। तो सबसे पहली बात तो हमने वीडियो बना रखी है इस पर सेपरेटली, भूमंडलीकरण क्या है, आप इस वीडियो को देखेंगे लगभग तीन लाख प्लस व्यूज़ है, बहुत सारे स्टूडेंट्स का प्यार मिला है इस वाली वीडियोज़ पे। और इसके अलावा यहाँ पर अगर हम देखें तो भूमंडलीकरण बेसिकली कुछ नहीं, विश्व का एकीकरण है और एफडीआई पे प्रभाव इस प्रकार से बढ़ रहा है कि विदेशी कंपनी आज हमारे देश में आ रही है और वो क्या कर रही है, ना केवल अपने उद्योग स्थापित कर रही है बल्कि उद्योग स्थापित करने के अलावा उन देशों से पूंजी का प्रवाह हमारे देश में हो रहा है, हमारे देश के लोगों को रोजगार मिल रहा है, हमारे देश के अंदर नई नई तकनीकों तकनीकें आ रही है जिनका उपयोग कर पा रहे हैं, हमारे देश के अंदर जो भी वो ट्रेड कर रही है हमारी कंपनीज को, हमारे हमारे देश के अंदर जो सरकारें हैं उनको उनसे जीएसटी या अलग अलग प्रकार का टैक्स मिल रहा है। लेकिन इसके कुछ लॉसेस भी हैं। इसका लॉस ये है कि हमारे देश का जो भी पैसा अमाउंट होता है वो अपने देश वो कमा कर ले जाती है। इस तरीके से हम इस वाले क्वेश्चन के अंदर लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में विशाल बांध, जैसे आपको टेहरी बांध की बात कर दें हम, सरदार सरोवर बांध की बात कर दें, नदी घाटी परियोजनाओं के खिलाफ में जन आंदोलन में गैर सरकारी संगठनों की भूमिका बतानी है। देखो सबसे पहली बात तो गैर सरकारी संगठन किसे बोलते हैं, एन जी ओज को बोलते हैं, हम एन जी ओ को बोलते हैं गैर सरकारी संगठन। देखो नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, गैर सरकारी संगठन, इनकी क्या भूमिका है, तो इन्होंने पर्यावरण के अंदर अगर आप देखोगे तो इन सरकारी संगठनों ने बहुत मुख्य भूमिका निभाई है। सबसे बड़ी पर्यावरणविद की बात करें भारत में तो मेधा पाटेकर का नाम सुना होगा, सुंदरलाल बहुगुणा का नाम भी सुना होगा आप सबने। तो यहाँ पर विशाल बांध परियोजना जो है, इन इसके अंदर इनकी क्या मुख्य भूमिका है इन संगठनों की, ये आपको क्वेश्चन बताना है। ये क्वेश्चन मैंने बता भी रखा है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो हम इसको एक अलग ही वीडियो में सेपरेटली देखने वाले हैं। बाकी यहाँ पर आप इसके अंदर दो बांध विरोधी आंदोलन के बारे में चर्चा करेंगे, एक टेहरी के बारे में बात कर दो और दूसरा आप सरदार सरोवर की बात कर दो। दूसरा आप किसकी बात कर दो, सरदार सरोवर परियोजना के बारे में बात कर दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, भारत में वन्य पर्यावरण और प्राणी से संबंधित कौन-कौन से पर्यावरण कानून बनाए गए हैं? तो भारत के अंदर वन्य पर्यावरण और पर्यावरण से संबंधित कई सारे कानून बनाए गए हैं। जैसे अगर हम बात करें पर्यावरण से संबंधित कौन-कौन से कानून बनाए गए, तो अलग-अलग समय में जैसे उन्नीस सौ बहत्तर का बड़ा फेमस है, दो हज़ार पाँच का बड़ा फेमस है।
कानून। इसके अलावा 1987 के करीब में हमने बनाया था, 82 में भी बनाया था। तो लगभग लगभग कई कई वर्षों में जो है पर्यावरण को लेकर कई कई सारे वन नीति सरकार द्वारा आती है। देखो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये अलग अलग तरीके से पेपर में पूछ रहा है। यहाँ पर आप सभी को बताना है पर्यावरण के कानून जो भारत सरकार द्वारा बनाए गए पर्यावरण को संरक्षण के लिए, जैसे कई सारे एलिफेंट रिजर्व बनाए गए हैं, टाइगर रिजर्व बनाए गए हैं, या फिर इनकी प्रजातियों को बढ़ाया जाए, इसके लिए आप देख रहे हो नरेंद्र मोदी जी चीते भी लेकर आ रहे हैं, तो ताकि भारत में भी उनका क्या हो सके, इनोग्रेशन हो सके, काफ़ी बढ़ावा मिल सके भारत के अंदर। पर्यावरण संरक्षण के लिए वैश्विक पहलू की किन्हीं पाँच चुनौती बताइए, क्या क्या चुनौतियाँ हैं। देखो पहली बात तो पर्यावरण संरक्षण होता क्या है, इस पे क्वेश्चन पेपर में बार बार बनता है, नीचे भी हमने बना रखे हैं। पर्यावरण संरक्षण होता क्या है, यानी पर्यावरण को सुरक्षा प्रदान करना ही पर्यावरण संरक्षण कहलाता है। इसकी वैश्विक पहल, जैसे वैश्विक पहल तो अंतर्राष्ट्रीय संगठन जो होते हैं वो करते हैं। तो पेपर में क्वेश्चन यहाँ से ये भी बनता है कि अंतर्राष्ट्रीय संगठनों द्वारा कौन-कौन से कदम उठाए गए हैं, तो उसको अलग क्वेश्चन हमने बनाया, उसको अलग में बात करेंगे। लेकिन यहाँ पर चुनौती के बारे में बात कर दें तो सबसे पहली बात तो है ये सुरक्षा संबंधित चुनौती है। दूसरी बात क्या है, पहली बात तो सुरक्षा संबंधित चुनौती है, दूसरी बात एक प्रॉब्लम ये भी निकल के आती है हमारे सामने कि जैसे हमारे देश में ग्रीनरी जो है वो बैलेंस्ड है, लेकिन कई देशों में ग्रीनरी बैलेंस नहीं है और वो हमारे पड़ोसी ही देश हैं बेशक से। तो कई बारी हमारे देश में फर्टिलिटी रेट अच्छी है, जो उपजाऊ क्षमता अच्छी है, तो ज़्यादातर देश वाले हम पे ही प्रेशर डालेंगे कि आप अपने पर्यावरण को और ज़्यादा क्या करो, अच्छा करो, ताकि पड़ोसी राज्य को भी या पड़ोसी देश को भी उसका पूरा का पूरा लाभ मिल सके, ताकि पर्यावरण की जो प्रॉब्लम्स है, मौसम संबंधित जो प्रॉब्लम्स है, वो प्रॉब्लम निकल कर हमारे सामने ना आए। तो यहाँ पर एक चुनौती ये भी देखने को मिलती है। देखो पांच चुनौती इसलिए कहा गया है क्योंकि पेपर में आपको पता ही वाला सब्जेक्ट इसमें कई बार पाँच नंबर के क्वेश्चन आते हैं और कई बार दस नंबर के आते हैं। तो पाँच नंबर के जो पाँच पॉइंट है आपके पाँच नंबर में भी पूछे जा सकते हैं और दस पॉइंट में भी पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा वैश्विक पहल के सामने एक चुनौती ये भी है कि कई बारी सरकारें जो है उनके मतभेद हो जाते हैं वैश्विक स्तर पर। कई बारी जब वैश्विक स्तर पर किसी चीज़ को दबाव किसी एक देश पर्टिकुलर देश पे बनाया जाता है तो भी वो देश उस चीज़ को एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं होता। अगला क्वेश्चन है सतत विकास से आप क्या समझते हैं। सतत विकास का मतलब होता है ऐसा विकास का तरीका जो आने वाली पीढ़ी को ध्यान में रख के किया जाए, जैसा कि पहला क्वेश्चन में आपको बताया गया है। इसके प्रमुख उद्देश्य बताइए, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये ध्यान रखना आप सभी को, पेपर में पूछा जाता है, बार बार पूछा जाता है। तो इसके मुख्य उद्देश्य क्या है, ताकि जो सीमित संसाधन है उसका भविष्य में भी प्रयोग किया जा सके, पहली बात तो ये। दूसरी बात क्या है, विकास जो है वो आने वाले टाइम पे भी बना रहे। तीसरी बात करें तो सतत विकास हमारे लिए इंपॉर्टेंट इसलिए भी, इसका भी एक उद्देश्य ये भी है ताकि जो संसाधन है वो ख़त्म ना हो जाए, संसाधन बने रहे और जो है संसाधन हमारे लिए उपयोगी क्यों है ये जनता को इसका उपयोग भी पता चले, ये भी इम्पोर्टेंट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है गैट के बारे में, तो मैंने एक वीडियो बना रखी है डब्ल्यू टी ओ के बारे में, उसमें मैंने गैट को एक्सप्लेन कर रखा है। अगर आप लोग देखोगे देखोगे तो लगभग दो लाख से प्लस उसके अंदर व्यूज़ है। आप उसके अंदर W T O by Sol solution आप सर्च करेंगे आपको मिल जाएगा। इसकी कुछ कमजोरियों को बताना है तो वैसे मैं कमजोरी बता देता हूँ। डब्ल्यू टी ओ का ही पुराना नाम गैट है, आप सभी को पता होना चाहिए, एक जनवरी 1995। इसके बाद में गैट का नाम जो है क्या बदल के रख दिया गया, इसका नाम डब्ल्यू टी ओ रख दिया गया। गैट का पूरा नाम क्या है तो general agreement trade on tariff, ये गैट का पूरा नाम है। इसे हिंदी में बोलते हैं व्यापार प्रशुल्क पर सामान्य समझौता, ये इसे कहा जाता है। सीमा शुल्क भी कह देते हैं कई बार और व्यापार शुल्क भी कहा जाता है। देखो दोनों नाम इसके साथ, general agreement on trade on tariff ये कहा जाता है। इसकी कमजोरी क्या है? इसकी कमजोरी सबसे पहली बात यह है कि भाई विकसित देशों द्वारा इसे पूरा कंट्रोल किया जाता है, पहली कमजोरी इसके अंदर ये है। दूसरी कमजोरी ये है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो गरीब देश हैं उन सभी के व्यापार को बढ़ाने में ये असमर्थ रहा है। साथ ही साथ ऐसे देश जो ज़्यादा आयात करते हैं तो उन देशों के निर्यात को भी बढ़ावा देना नहीं पा, बढ़ावा दे, दे नहीं पाए, ये भी आपको याद रखना है। इसके बाद में बहुत सारे देशों के बीच में जो है ट्रेड वॉर चलता है। ट्रेड वॉर का मतलब है इसे दो देशों के बीच में संबंध खराब है, लेकिन उन दोनों देशों के द्वारा एक दूसरे से कुछ सामान खरीदा जाता था, अब वो सामान नहीं खरीद पाते, तो ये ट्रेड वॉर कहलाता है। तो ये भी एक इसकी प्रॉब्लम है, इसको सुलझा नहीं पाए। इसके अलावा कई सारी इसने संधियों को लागू कर रखा है, ऐसे ट्रिप्स है। अब गरीब देश जो है ट्रिप्स की वजह से कुछ नया इन्वेंशन कर ही नहीं पाता, क्योंकि ज़्यादातर इन्वेंशन जो है पहले से ही विकसित देशों ने कर रखा है और इसके लिए इसको विकसित देश के ऊपर निर्भर रहना पड़ता है। अगला क्वेश्चन है मरुस्थलीकरण क्या है। मरुस्थलीकरण का मतलब होता है जब आपके देश में लंबे समय तक बारिश नहीं होती तो सूखा पड़ता है और सूखा पड़ने के बाद में मरुस्थलीकरण हो जाता है। इसका क्या कारण है तो आपको ये कारण तो पता चल गया, लंबे समय तक हम जब क्या कहते हैं बारिश नहीं होती तब। दूसरा पॉइंट अगर हम बात करें तो मरुस्थलीकरण एक क्या है, तो इसके अंदर आपको एक बात ये भी याद रखनी है कि काफ़ी ज़्यादा हम ज़मीन को जब हम यूज़ करते हैं तो उसके बाद भी मरुस्थलीकरण होने लगता है। इसके अलावा जब हम खेत के अंदर जो लवण है, नमी की मात्रा जो है, लवण जो है, लवणता का बढ़ने से भी मरुस्थलीकरण बढ़ता है। और उससे निपटने के क्या उपाय हैं, तो हमें जो है परंपरागत रूप से कृषि करनी चाहिए, हमें भूमि को प्रति छोड़ना चाहिए। ऐसे पॉइंट्स आपको इसके अंदर लिखने हैं। प्रति भूमि का छोड़ने का मतलब होता है कि कुछ समय के लिए उस जमीन को खाली छोड़ देना। सतत विकास की प्राप्ति के लिए सरकार द्वारा प्राथमिकता दी जाने वाले क्षेत्रों को बताइए। तो क्या-क्या सरकार कदम उठा रही है, आपको वो पॉइंट्स इसके अंदर बताने हैं कि सतत विकास बनी रहे। सतत विकास के बारे में ऊपर भी चर्चा कर चुके हैं। चिपको आंदोलन क्या है, ये वीडियो भी हमने बना रखी है। चिपको आंदोलन बिल्कुल डिटेल से एक्सप्लेन कर रखा है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो देख सकते हैं। हमने नहीं किया तो चिपको आंदोलन एक कॉमन टॉपिक है जो आपको यूट्यूब पे कोई ना कोई पढ़ाते हुए मिल जाएगा, आप उनमें से किसी का भी प्रेफर कर सकते हैं। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, साइट्स करके लिखा जाता है पेपर में कई बार। तो जो संकटापन्न वन्य प्रजाति है उनका अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से संबंधित एक समझौता हुआ है जिसे साइट्स बोलते हैं, इसको हम अलग से वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगला क्वेश्चन है, प्राकृतिक संसाधनों के सतत उपयोग और आयामों की व्याख्या करनी है आप सभी को कि भाई प्राकृतिक संसाधन जो है उनका उपयोग हमें किस प्रकार से करना चाहिए ताकि भविष्य में भी वो बनी रहे। तो ये सेम क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट है जो आपसे अलग-अलग तरीके से पूछे जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, पर्यावरण समस्या निदान के लिए, यानी पर्यावरण की समस्या को निपटने के लिए नागरिक समाज की भूमिका क्या है। नागरिक समाज आप एनजीओ के रूप में देख सकते हो। वैश्विक, क्षेत्रीय तथा राष्ट्रीय और गैर राष्ट्रीय संगठनों का उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए कि कौन-कौन सी ऐसी संस्थाएं हैं, जैसे यू एन ट्रिपल सी है, यू एन ट्रिपल सी है, ये पर्यावरण को संरक्षण की बात कर रही है, U N C C triple C. इसके बाद में यू एन ई पी, ये भी क्या कर रही है, पर्यावरण को संरक्षण करने में अपनी मुख्य भूमिका निभा रही है, ये आप सभी को याद रखना है। इसके बाद में लैंगिक विषमता क्या है। लैंगिक विषमता का मतलब होता है जब हम देखते हैं कि एक मादा और नर का भेदभाव होता है, वो लैंगिक विषमता कहलाता है। पर्यावरण को बचाने में, सतत विकास में लैंगिक विषमता किस प्रकार बाधा उत्पन्न कर सकता है, व्याख्या कीजिए। तो इसमें अगर आपने चिपको आंदोलन पढ़ा है तो उसमें देखा है मुख्य रूप से महिलाओं की भूमिका है। अप्पिको आंदोलन देखा है तो आपने उसमें मुख्य रूप से पर्यावरण की महिलाओं की भूमिका है। तो कई हद तक हम देखते हैं कि पुरुष जो है वर्क प्लेस पे बिजी रहते हैं, तो कई बार आंदोलन की जो बागडोर है वो महिलाओं ने संभाली है। तो ये कॉन्सेप्ट आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण के संरक्षण के लिए आंदोलनों ने किस प्रकार मुख्य भूमिका निभाई है। सरदार सरोवर परियोजना, चिपको आंदोलन और चिल्का बचाओ आंदोलन, ऐसे अब जब आप आंदोलन पढ़ोगे, साइलेंट वैली आंदोलन, विश्नोई आंदोलन, तो इसके अंदर आपको ये सारी की सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारिस्थितिक तंत्र का संरक्षण करना जरूरी क्यों है। पहली बात तो पारिस्थितिक तंत्र बोलते हैं कि इसको हम इकोसिस्टम होता क्या है, इसको पहले आपको एक्सप्लेन करना है और फिर इसको क्यों ज़रूरी है। तो इकोसिस्टम क्या करता है, हमारे पूरे के पूरे पर्यावरण को बैलेंस करके रखता है। देखो, क्योंकि फूड चेन आपने सुना होगा कि सांप है, फिर चूहा है, है ना, इधर हम मोर देखते हैं और इधर इसके बाद में कोई शिकारी देख देते हैं यहाँ पर, है ना, मनुष्य कर दिया। तो पहले चू पहले चूहा था, फिर उसको सांप ने खाया, सांप के बाद में मोर ने खाया, मोर के बाद में किसी एक पशु ने खाया और वो मर के फिर दोबारा नीचे अपघटित हो जाएगा, घासों में चला जाएगा। तो इस तरीके से हम यहाँ पर देखते हैं कि पर्यावरण संरक्षण हमारे लिए इम्पोर्टेंट इसलिए बन जाता है क्योंकि पर्यावरण के अंदर जितने भी जीव जंतु हैं उन सभी का बैलेंस बना रहे और जो हमारा इकोसिस्टम है वो बिल्कुल बरकरार रहे इस चीज़ के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकसित और विकासशील देशों के मध्य असमानता के किन्हीं दो कारणों को बताइए। तो पहले रीजन हम बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि विकसित देश ने बहुत पहले ही विकास कर लिया है और विकासशील देश अभी विकास कर ही रहे, तो इनके बीच में असमानता है। विकसित देश बहुत पहले ही आज़ाद हो चुके थे, विकसित देशों में औद्योगिकरण जो है वो काफ़ी पहले से ही शुरू हो गया था, इसीलिए विकसित देश आगे है और विकासशील देश जो है वो इनकी तुलना में पीछे है।
एक रीज़न तो आपको ये याद रखना है। दूसरी बात आपको ये ध्यान रखना है कि विकसित देशों के पास में तकनीकें ज़्यादा हैं, स्थिर सरकारें, और वहीं विकासशील देश जो है वो अभी अपनी सरकारों को अच्छे तरीके से बनाने में ही लगी है। तो सरकार ही जब ढंग से काम नहीं करेगी तो फिर विकास कैसे होगा? तो ये वाला कॉन्सेप्ट आपको याद रखना है। अगला, पर्यावरण के संरक्षण में भूमंडलीकरण में क्या क्या बाधाएं हैं। पर्यावरण के संरक्षण में भूमंडलीकरण एक बाधा का कार्य करता है, वो कैसे करता है? तो इसके अंदर आपको बताना है कि भूमंडलीकरण की वजह से विदेशी कंपनियां आज एक देश से दूसरे देश में जा रही है, एक देश से दूसरे देश में जा रही है। इसके बाद में क्या हो रहा है आज के ज़माने में, तो हम देख रहे हैं एक देश से क्या हो रहा है, पर्यावरण कोई इंडस्ट्री दूसरे देश में जा रही है तो अपने देश को तो वायलेट उसने किया ही है पूरी तरीके से पर्यावरण को, अब वो दूसरे देश में भी जाके वायलेशन करेगी। अपने देश के अंदर तो उसने पर्यावरण का नुकसान किया है, दूसरे देश में भी करेगी, क्योंकि कंपनियों का काम तो केवल और केवल लाभ कमाना है, और उसको अगर लाभ नहीं मिलता तो वो अपना व्यापार छोड़कर दूसरे देश में चली जाती है। तो कहीं ना कहीं बहुत सारी कंपनियां जो सी एफ सी गैसों का उत्सर्जन करती है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैसों का, तो इस तरीके से ये पर्यावरण के संरक्षण करने में एक बाधा का कार्य कर रही है। बहुत सारी बाधाएं हैं। उत्तर दक्षिण विभाजन क्या है? तो विकसित और विकासशील वाला कॉन्सेप्ट ही है कि उत्तर और दक्षिण विभाजन को कम करने के लिए की गई पहलू की व्याख्या कीजिए। उत्तर जो है विकसित के बारे में और दक्षिण जो है विकासशील के बारे में। सेम क्वेश्चन है, आप सभी को याद रखना है। अगला है सतत विकास की आपको परिभाषा देनी है, कुछ भी लिखा है कुछ नहीं। सतत विकास का मतलब सिंपल सा ये होता है कि आने वाली पीढ़ी के लिए हम अपने संसाधनों का इस प्रकार प्रयोग करें कि वो भी उपयोग कर सके, बस यही सतत विकास है। There is nothing anything else. आप सभी को याद रखना है। औद्योगिक औद्योगिकरण के स्वरूप की व्याख्या करनी है आपको, पर्यावरण सतत विकास तथा औद्योगिकरण के प्रभावों को बताना है। आपको बताना है कि किस तरीके से ये पर्यावरण को प्रभावित कर रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सभी के लिए कि सतत सतत कृषि प्रथाओं से जुड़ी पर्यावरण की कौन-कौन सी समस्याएं हैं, इसकी व्याख्या करनी है। सतत कृषि प्रथाओं से जुड़ी पर्यावरण की कौन-कौन सी समस्याएं हैं? तो सतत कृषि प्रथाओं जैसे फॉर एग्जांपल पारंपरिक रूप से जो कृषि करते हैं, है ना, और जो आधुनिक कृषि करते हैं, आज के ज़माने में जो आधुनिक कृषि कर रहे हैं उनमें कौन-कौन सी प्रॉब्लम आ रही है, जैसे अलग-अलग प्रकार की पेस्टिसाइड्स, दवाइयों का, इन सब चीज़ों का उपयोग किया जा रहा है, जिसकी वजह से हमारी ज़मीन की उपजाऊ क्षमता एक तो कम हो रही है। उपजाऊ क्षमता ही केवल कम नहीं हो रही, बल्कि ज़मीन जो है और प्रति ना छोड़ने की वजह से उसकी जो फर्टिलिटी रेट है वो बिल्कुल घटती ही जा रही है। फर्टिलिटी रेट घट रही है, लवणता बढ़ रही है, मरुस्थलीकरण हो रहा है, ऐसी सभी समस्याओं को आपको इसके अंदर वर्णन करना है। तो गाइस अगर आप लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, अधिक से अधिक मिनटों तक चैनल को शेयर कर सकते हैं। बाकी मिलते हैं हम आप सभी से अपनी अगली वीडियो में। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ वेरियस लिंक है, अगर आप लोगों ने उन लिंक्स को फॉलो नहीं किया है तो आप उन लिंक्स को फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम पर लगभग चार सौ अस्सी लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं, अगर आप लोग नहीं जुड़े तो आप जुड़ सकते हैं। बाकी मिलते हैं हम आप सभी से अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद जय भारत। और इस वीडियो का PDF का लिंक अगर डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी मिलते हैं हम आप सभी से अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद जय भारत।